चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा family life cycle. Family life cycle यानी किस तरह से एक स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे कि उन्हें किस तरह से डिस्क्राइब किया गया है। family life cycle होती क्या है, जीवन चक्र, ठीक है, पारिवारिक जीवन चक्र, वो कहाँ से स्टार्ट होता है और कहाँ उसका अंत होता है। तो उन्हें तीन तरह से डिस्क्राइब किया गया है। तीन तरह से। एक पहला होता है बेगिनिंग, ठीक है, बेगिनिंग स्टेज होती है, यानी एक प्रारंभिक अवस्था होती है जिसे हम प्रथम अवस्था कहते हैं। प्रथम, द्वितीय, तृतीय, तीन अवस्थाएँ होती है। तो प्रथम अवस्था को प्रारंभिक अवस्था या बेगिनिंग स्टेज कहते हैं। अब इसमें क्या होता है कि इसमें दो आ, आ, एक तरह से दो लोग होते हैं जिनकी मैरिज हो जाती है, शादी हो जाती है। शादी के बाद वो आ, एक मतलब घर पे आते हैं और उस टाइम जो भी उनके पास जैसे खर्चे वगैरह होते हैं तो वो भी कम रहते हैं। एक तरह से देखा जाए वो ऐसा टाइम होता है जहाँ उस टाइम वो बचत कर सकते हैं आगे को लेकर के, जब वो एक तृतीय अवस्था में आते हैं, थर्ड स्टेज में आकर वो वही पैसा उनके काम आता है जब जो चीजें वो शुरुआत में बचाए हुए होते हैं। जैसे सेकेंड एज में बच्चे वगैरह हो जाते हैं तो बच्चों की भी जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो सब उठाना और उसमें जितना खर्चा होता है खिलौने से लेकर के उनकी जितनी भी चीजें होती है पढ़ाई तक का, तो वो सब एक तरह से एक्स्ट्रा अलग से खर्चे आ जाते हैं, तो उसमें बचा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो पहली अवस्था क्या आती है, पहली अवस्था रहती है हमारी बेगिनिंग स्टेज, फर्स्ट स्टेज, जिसमें मैरिज आती है, यानी दो लोगों की शादी हो जाती है, वो पहली अवस्था होती है। इसमें किसी तरह का मतलब एक तरह से खर्चे भी आ, कम रहते हैं, शक्ति एनर्जी भी जो है एक तरह से ज्यादा रह, मतलब लॉस कम रहती है, एनर्जी तो रहती है लेकिन लॉस कम होती है। जैसे ही बच्चे होते हैं तो उसमें एनर्जी भी काफी लॉस होती है, उनके पढ़ाई से लेकर के उनकी हर चीज एक्स्ट्रा बर्डन आ जाता है। तो पहले स्टेज में, प्रथम स्टेज में यही है, एक फैमिली दो लोग होते हैं और दो लोग टू मतलब एक जो दो लोग कैसे वो दो लोगों पर आकर के खत्म होता है, है ना। दो लोग होते हैं हस्बैंड वाइफ, तो इनकी शादी होती है, ठीक है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो उठाते हैं और वो टाइम ऐसा होता है जो हर तरह से चीजों को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं और बचत कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी स्टेज आती है एक्सपेंडिंग स्टेज, यानी एक द्वितीय अवस्था, या फिर इसे जो है बोलते हैं एक तरह से बोल सकते हैं इसे आ, आ, क्या बोलते हैं, विस्तृत अवस्था है ना, विस्तृत विस्तृत अवस्था। अच्छा, फर्स्ट स्टेज जो थी वो एक स्थापत्य इसे बोलते हैं, एक इसकी सब स्टेज जो है, जैसे अवस्थाएँ हैं, अवस्थाओं में प्रथम इस अवस्था जिसे प्रारंभिक अवस्था कहते हैं, और इसमें एक स्थापत्य काल जो सब स्टेजेस है उसकी उप अवस्था, प्रारंभिक अवस्था की उप अवस्था है स्थापत्य काल, ठीक है, स्थापत्य काल इसे बोलते हैं। अच्छा, दूसरी स्टेज आती है सेकेंड स्टेज, जिसे हम बोलते हैं एक्सपेंडिंग स्टेजेस, और इसे विस्तृत अवस्था भी बोलते हैं।
यहाँ पर क्या है कि उन दोनों के बच्चे और एक्स्ट्रा बर्डन आ जाता है जिसमें हमारी आ, समय का भी ज़्यादा लॉस होता है समय भी ज़्यादा जाता है समय की मांग रहती है धन की मांग रहती है है ना और शक्ति की भी मांग रहती है। तो ये इसे हम बोलते हैं सेकेंड स्टेज। कैसे वो लाइफ साइकिल एक दो लोगों से आकर के कैसे दो लोगों पर आती है। अच्छा ठीक है तो ये चीज़ हो गई। अब बात करते हैं थर्ड स्टेज जिसे बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेज कॉन्ट्रैक्टिंग ठीक है संकुचित। अब संकुचित का मतलब अब वो दो से फिर दो में आ गए, है ना? जैसे दो थे, दो से ये फ़र्स्ट स्टेज में है, शादी हो गई, बर्डन आया, कम था, और जब बच्चे हुए तो और सारा बर्डन है उनकी पढ़ाई लिखाई से लेकर के उनकी सारी चीज़ों को देखना, है ना? और उसमें क्या होता है कि बच्चों का शिशु पालन, जो उनकी स्टेजेस सब स्टेजेस में आ जाएगा, शिशु पालन और उनकी प्रारंभिक अवस्था जो स्कूल की है, फिर उसके उत्तर वाली जो अवस्थाएँ हैं, फिर उसके बाद महाविद्यालय की अवस्था, यानी 20 से 25 साल के बच्चे इसके अंतर्गत आते हैं, जब तक कि बच्चों की शादी ना हो जाए या फिर बच्चा जो है कहीं सेटल ना हो जाए, कहीं जैसे जॉब वगैरह करने लगे, तो ये आती है सेकेंड अवस्था में, ठीक है। इसमें मतलब एक तरह से इसमें जो है बचा पाना थोड़ा मुश्किल रहता है, लेकिन फिर भी बचाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो सबसे बढ़िया है कि बचाना स्टार्टिंग से ही शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें शक्ति की भी मांग रहती है, समय की भी मांग रहती है और धन की भी मांग रहती है। तो ये सेकेंड स्टेजेस हो गई। अच्छा, थर्ड स्टेज में क्या आता है? थर्ड स्टेज में कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेज, यानी जो तीसरी अवस्था है जिसे हम संकुचित अवस्था कहते हैं। यहाँ पर अब क्या है कि बच्चे जो है वो अपनी शादी करके अपना अलग हो जाते हैं। कैसे? जैसे अपनी दूसरी जगह जॉब है, जाना ही पड़ेगा, तो उसमें क्या है कि वो अपना जो है अलग हो जाते हैं और चले जाते हैं। अब उनके जो बच्चे आते हैं, अब वो जो मेन थे माता पिता, अब वो grand father and grand mother हो जाते हैं, ठीक है, उनके भी बच्चों के बच्चे। अच्छा, ये सारी चीजें थर्ड में आती है। इसमें क्या होता है, एक तरह से सख्ती कम लगती है, धन भी कम लगता है, बस खाली फाइनेंस उस जो डॉक्टरी सेवाएँ हैं उनको छोड़ करके, बाकी उनको उनकी कोई एक्स्ट्रा जो है पैसों की जरूरत नहीं रहती है, एक्स्ट्रा खर्च नहीं होता, इसलिए समय की मांग भी कम रहती है। अच्छा, तो ये चीजें हो गई, तीन स्टेजेस है family life cycle की। तो इसे एक बार फिर से देख लेते हैं। पहला, पहली स्टेज है जिसे हम बिगिनिंग स्टेज कहते हैं, जिसमें मैरिज आता है। अच्छा, दूसरी स्टेज सेकेंड स्टेज है जिसमें बच्चे वगैरह इसके अंतर्गत आते हैं, जिसमें उनकी सब स्टेजेस में शिशु पालन और बच्चों की पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड महाविद्यालय तक की। अच्छा, उसके बाद थर्ड स्टेज में आती है उनकी बच्चों की भी शादी हो जाती है और वेल सेटल्ड हो जाते हैं, ठीक है, उनकी भी मतलब एक तरह से जॉब वगैरह करने लगते हैं, अपनी तरह से पूरी तरह से आ, एक कैरियर में लग जाते हैं।
थर्ड स्टेज में और उनके जो माता पिता हैं जो ग्रैंड पा एंड ग्रैंड मदर हैं, वो एक तरह से फिर वो दो पर आ जाते हैं। दो से स्टार्ट हुए थे और दो पर आ गए। वो एक चलती है family life cycle, ठीक है? ये इसमें हमने ये बात की कि एक family life cycle किस तरह से first stage marriage, second stage बच्चों की देखरेख, बच्चों की पढ़ाई, थर्ड स्टेज फिर वो दो पर आ गए हैं, यानी उनकी जो है पेंशन, सेवानिवृत्ति है ना, वो सारी चीज़ें जो है वो थर्ड स्टेज में आ जाती है। चलिए आज का टॉपिक यहीं पे खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे के टॉपिक कवर करेंगे।